सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to in this video. और आज हम दिखाने वाले हैं हाइकल गेम प्ले रैंडम टीममेट के साथ, लेकिन यूजुअली जो सबके साथ होता है वो मेरे साथ भी हुआ। हमारा टीममेट जा चुका है, क्विट कर गया। तो देखिए आगे। अब यहाँ पर गन मिलने के बाद जैसे ही मैं आगे जाता हूँ, मुझे लगता है वो एनिमी जो है वो हमारा टीममेट है, कि उसके ऊपर लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा था और मुझे लगा था हमारा Teammate हमारे साथ उतरा है, लेकिन तुरंत मुझे रियलाइज़ होता है कि ये नहीं है।
I need a stock.
ये भाई साहब लूटने में लगे थे, उतने में ये पिला गए।
Okay.
यहाँ पर जैसे उसके दो टीममेट नॉक होते हैं, मैं रश कर जाता हूँ। मैं सीढ़ियों के बजाय वॉल से जाना प्रेफर करूँगा, क्योंकि सीढ़ियों पे एम लेके बैठे रहते हैं, इसलिए वॉल ज़्यादा सेफ रहेगा अभी जाने के लिए। तो देखिए अभी जिस पर मैं एम करके शूट कर रहा था वो एक्चुअली में एक बॉट था, वो कोई एनिमी नहीं था। ये मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ, आगे जाके मैं उसको मार देता हूँ। तो गेम प्ले सीधा आ, उसके आगे से दिखा रहा हूँ मैं आपको।
यहाँ पे मुझे लगा था कि Military base clear हो चुका है, लेकिन जैसे ही फायरिंग आइकन आता है मैं अलर्ट हो जाता हूँ कि इधर अभी और भी एनिमी बचे हुए हैं।
Let's go. Enemies ahead. Excellent work.
सो, यहाँ पर लूट करने के बाद हमारा जो टीममेट हॉस्पिटल की तरफ गया था वो नॉक हो जाता है। तो हम डिसाइड करते हैं कि उसको बचाने जाएंगे, अभी रोज़ो की तरफ नहीं जाएंगे, सीधा वो हॉस्पिटल तरफ था एक्चुअली, तो हम हॉस्पिटल की तरफ जाएंगे। तो या फिर हमारे जाते तक तो एक्चुअली वो फिनिश हो जाता है, बट हम उसका रिवेंज ले सकते हैं। तो देखिए आप, यहाँ पर मुझे लग रहा था कि दो एनिमी है क्योंकि मैंने दो डिफरेंट गन की आवाज़ सुनी थी, बट वो एक्चुअल में होता है एक ही है। तो मैं ये चीज़ मुझे उसके डायरेक्ट किल होने के बाद पता चलती है। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन मुझे उस घर में कोई दूसरी कार और नज़र आती है स्क्वाड हाउस में, तो मुझे लगता है मे बी उधर एनिमी हो सकता है करके मैं गाड़ी मोड़ देता हूँ। लेकिन जब फायरिंग की आइकन आती है मैं समझ जाता हूँ कि यहाँ एनिमी है। ये गेमिंग सेंस है, आप भी इसको समझिए। यहाँ पर हम श्योर थे कि उस घर पे भी एनिमी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो जितने भी एनिमी सामने आए उन, उनको तो हमने मार दिया, लेकिन हमारे तब कंफर्म होता है जब ये हमारे गाड़ी को कोई पंचर कर देता है दूर से वी एस एस से मार के। हम ये चीज़ें रिस्क नहीं लेते क्योंकि अगर जाएंगे कोई कैंपर के हाथों मर गए और एक आउट ऑफ जोन भी है, हमें चिकन भी निकालना है, ये सोच के हम उधर नहीं जाते। लेकिन हम एक बार चेक करते हैं कि अगर वो आ रहा होगा, जोन चला गया, हम जा रहे हैं देख के, तो फिर हम उसको मार सकते हैं, लेकिन वो दिखता नहीं है, तो हम गाड़ी चेंज करके सीधा आगे चले जाते हैं। अब आगे देखिए, और जिस चीज़ का इंतज़ार है ना वो आपके साथ अभी होने वाला है। मतलब आप अब देखिए अब क्या होगा। <laughs> मैं उतरा और मैं छोटा हो गया, लिटरली देखिए मैं छोटा हो गया। ये मुझे अभी तक पता ही नहीं चला था गेम में, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि मेरा जो कैरेक्टर है वो छोटा दिख रहा है। बट ये एक ग्लिच ही है, ये ऐसा कुछ हैक वैक नहीं है, एक्चुअली ये ग्लिच है और इस ग्लिच का फ़ायदा बहुत सारा है, वो मैं आगे दिखाऊंगा कि क्या होता है इस ग्लिच के बदौलत। तो आप देखिए यहाँ पर मुझे दूर में एक एनिमी भागता हुआ दिखाई दे रहा था जो एयरड्रॉप लेके जा रहा था। सो मैं उस पर शूट करता हूँ, बट उसको दो चार गोलियाँ पड़ती है और ये वॉल बना के उधर छुप जाता है। और इधर आगे बहुत फाइट हो रही हो रही होती है, इसलिए हम सीधा आगे चले जाते हैं। अब इसके बाद मुझे रियलाइज़ होता है, यहाँ पे रियलाइज़ होता है कि मेरा कैरेक्टर छोटा हो गया है। इससे पहले मुझे नहीं, मैंने ध्यान ही नहीं दिया था।
अब इस ग्लिच का मेन एडवांटेज देखिए, जैसे मैं लूट रहा होता हूँ मुझे ग्लिच इसी में दिखती है सामने, तो मैं वो चीज़ ट्राई करके आपको दिखाता हूँ। देखिए इसको, अगर ये ग्लिच भी आपके साथ होता है तो आप दीवार के पास जाइए और टी पी पी से एफ पी पी में कर लीजिए, आपको उस पार दिखने लगेगा और आप शूट भी कर पाएंगे। सो वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you so much. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, good bye, take care and don't forget to subscribe.